दोस्तों, मैं हूं VinayDimri और आप देख रहे हैं अपना प्यारा YouTube channel True Gardener Dimri channel. आज मैं आपको कनेर की कटिंग कैसे लगाते हैं इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगा, कनेर की कटिंग आप बाउंड्री में लगा सकते हैं। इसको लगाने से क्या फ़ायदा है कि जानवर इसको नहीं खाते हैं, इनकी पत्तियों को जानवर नहीं खाते हैं। कटिंग कैसे लगानी है ये आपको मैं बताऊंगा। साथ में कितने तरह के फूल आते हैं, देखिए ये डार्क पिंक है, ये वाइट है और एक येलो आता है और एक जो है लाइट पिंक आता है। लाइट पिंक का पौधा है वो मैं आपको दिखाता हूँ आपको। और ये मैं आपको बताऊंगा अगर आपको इसकी कटिंग कहाँ से मिलेगी, तो अगर आप आसपास ध्यान से देखें अपने आसपास तो इसकी कटिंग कहीं ना कहीं आपको दिख जाएगी, इसके पौधे आपको दिख जाएंगे, वहाँ से आप इसकी कटिंग ले सकते हैं। और तो अगर आप इतनी सी भी कटिंग ले आएंगे, इतनी सी भी, तो का, काफ़ी है। तो एक बार आप आसपास देखें तो आपको इसकी कटिंग आराम से मिल जाएगी। इसका पौधा कनेर का ये पौधा है, आपको आराम से मिल जाएगा। इस वक्त चल रहा है मई, मई चल रही है तीस तारीख, आज है संडे, सुबह का बजा साढ़े आठ, यानी कि गर्मी बहुत ज़्यादा है इस वक्त। और ज़्यादातर जो कटिंग है वो बरसात में ग्रोथ होती है उसकी। लेकिन मैं आपको बताऊंगा इस मई की गर्म गर्म मौसम में, समर सीजन में भी आप कटिंग लगा सकते हैं। तो पहले हम इसका पौधा आपको दिखाता हूँ, पौधा कैसा दिखता है इसका। ये है कनेर का पौधा, ये देखिए कितना खूबसूरत गुलाबी फूल आया है इसमें, और बहुत एक साथ ये फूल आते हैं, इकट्ठे आते हैं एक साथ ये। तो इसकी आप कटिंग लगा सकते हैं। ऐसा पौधा आप जहाँ पे भी आपको दिखे उसकी आप इतनी सी कटिंग भी ले लेंगे तो हो जाएगा। अब मैं इसकी कटिंग लेता हूँ और आपको बताता हूँ कैसे इसको लगाना है। जो है इसकी सारी लीफ जो है सारी हटानी है। आप लीफ के साथ कभी मत डालिए, लीफ के साथ डालेंगे तो वो ग्रोथ नहीं कर पाएगा, उसमें रूट्स नहीं आ पाएगी, क्योंकि जो उसमें फूड रहता है वो सब पत्तियों में चला जाता है, इसलिए सबकी सारी पत्तियाँ हटानी है ये। तो मैं एक एक करके सारी पत्तियाँ हटाता हूँ। मैंने इसकी सारी लीफ काट ली है और इसको हम पानी में डाल देंगे। इसे पानी में हम डाल देंगे इसको। कोई भी बोतल ले लीजिए, इसे पानी में डाल दीजिए। सिर्फ जो स्टार्टिंग पॉइंट है ये भी बाहर को ही है, इसको थोड़ा हवा हवा में रहने दीजिए और इतना पानी में डूबे रहने दीजिए। इससे क्या होगा, इसमें मॉइस्चर मेंटेन रहेगा। इसमें एक काम और करना है, हर दो दिन में पानी चेंज करना है। इसके दो स्टेप हैं। एक तो आप जो है दो दिन दो दिन इसको जो है पानी में रखने के बाद दो से तीन दिन में इसमें थोड़ी रूट्स आने लग जाएगी, तो भी आप लगा सकते हैं। नहीं तो पंद्रह दिन तक आपको रुकना पड़ेगा। पंद्रह दिन में बहुत अच्छे से रूट आ जाती है, फिर आप इसको लगा सकते हैं। भी लगाना चाह रहे हैं वो हर दो तीन दिन में पानी चेंज करें। और ये मई का महीना है, अगर आप सीधा पॉट में लगाना चाहते हैं या आ, मिट्टी में लगाना चाहते हैं डायरेक्ट कटिंग से, तो आपको बारिश तक रुकना पड़ेगा। ये मैं आपको बता रहा हूँ समर सीजन में आपको कैसे लगाना है। मैं इसको शेडेड एरिया में रखना है जहाँ डायरेक्ट सनलाइट ना आती हो। आज है थर्टीन जून, आज पंद्रहवा दिन है और अब देखते हैं जड़ें कितनी आई है। और हर दो दिन में पानी चेंज किया है इसमें। ये देखिए इसमें जड़ें आई है, ये देखिए ये वाइट वाइट है, ये जड़ें आ गई है और मैं इसको लगा रहा हूँ। अभी दिन के बज रहे हैं तीन। अभी दिन के में टाइम में नहीं लगाना चाहिए, लेकिन अभी बरसात टाइम चालू हो गया है। समर में मैंने कटिंग लगाई थी, लेकिन सीज़न रेनी सीज़न आ गया है, तो अभी आप दिन में भी लगाएंगे तो आराम से ग्रो हो जाएगा। ये सारी कटिंग आ गई है।
ये मैं दिखाता हूँ, ये देखिए कटिंग आ गई है, ये कटिंग आ गई है, ये कटिंग आ गई है, ये सारी जड़ें आ गई है इसके। और इन तीनों में नहीं आई है, लेकिन लीफ आ रही है। पहले लीफ आती है फिर रूट्स आती है, तो ये सारी हो गई है। ये वाली नहीं हुई, इसमें लीफ भी नहीं आई है और नीचे ग्रो भी नहीं है, तो ये ये कटिंग सक्सेस नहीं हो पाएगी। ये सारी की सारी कटिंग सक्सेस हो जाएगी। तो आइए इसको हम लगाते हैं। दोस्तों मैं ये लगा रहा हूँ, ये बाहर की बाउंड्री है मेरी। तो पहले मैंने ये लगाया था चंपा, लेकिन इसकी पत्तियाँ खा जाती है, जानवर आते हैं खा जाते हैं। ये कॉस्मोस के हैं, ये भी खा जाते हैं। ये सदाबहार है, इसको नहीं खाते हैं। और अशोका है यहाँ पे, ऐसे रंग बिरंगे फूल आएंगे इस कनेर में। इस कनेर की कटिंग आप आराम से ग्रो कर सकते हैं। आप इन सबको लगा लीजिए। मेरे पास तीन कलर के हैं, तीनों कलर आ जाएंगे इसमें। आप आसपास कहीं देखेंगे आराम से आपको मिल जाएगी इसकी कटिंग। और जैसी जैसी ये आ, इसमें फ्लावर्स आएंगे तो मैं उस वक्त जो भी वीडियो बना रहा हूँ उसमें इसको ऐड कर दूँगा। तो आप मेरी वीडियो देखते रहें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और जैसे इसमें आएंगे, ये ग्रो तो हुई होगी होगी, लेकिन अभी फूल फूल आने में इसमें टाइम लगेगा। तो जैसे ये आते हैं मैं आपको जो हूँ जो भी उस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ उस वक्त मैं बता दूंगा आपको। देखिए इसमें फूल्स आ गए हैं। आप भी आसपास जो भी आपको जहाँ पे भी लगे किसी कटिंग मिल रही है, कनेर की कटिंग आराम से मिल जाती है। आप आसपास देखेंगे तो मिल जाएगी आपको और ये आराम से आप ग्रो कर सकते हैं। आप अगली वीडियो में कनेर के प्लांट के light pink, pink, white flower देखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।